तो आज जो टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे वो है क्या हमारा रेजिस्टेंस का क्या combination, ठीक है। तो रेजिस्टेंस के बारे में हमने आपको बताया था कि जो करंट का फ्लो को क्या करेगा और लिमिट करता है, ठीक है, उसको हम लोग रेजिस्टेंस बोलते हैं। उसका यूनिट के बारे में हम बताए थे, उसका यूनिट जो होता है वो होता है ओम, उसको डिनोट करते हैं कैसे, आर से, ठीक है। तो आज जो है हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे कि रेजिस्टेंस का जो होता है कुछ combinations होता है, ठीक है। तो वो जो combinations होता है वो जनरली हमारा दो टाइप का होता है, ठीक है। एक होता है क्या हमारा Series और एक क्या होता है हमारा Parallel, ठीक है। तो फर्दर जो है Series एंड Parallel को यूज़ करके और भी बहुत सारा combinations बनाया जाता है, ठीक है। उसके बारे में हम लोग जो है चर्चा करेंगे आज, ठीक है। तो देखिए एग्जैक्टली क्या है, हम लोग को पता है कि रेजिस्टेंस जो है, रेजिस्टेंस का ये जो है क्या, ये सिंबल है एक resistor का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका देख सकते हैं यहाँ पे दो टर्मिनल्स है, ठीक है, क्लियर। तो ये टर्मिनल मान लीजिए ए है और ये टर्मिनल मान लीजिए क्या है, बी, ठीक है। वैसे ही क्या होगा, एक दूसरा रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। तो ये जो resistor है इसका मान लीजिए क्या है, सी और डी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, दो रेजिस्टेंस को लेकर के आपको समझाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा पहला जो resistor है वो है ए और बी, इसका दो टर्मिनल, और एक जो और resistor है उसका टर्मिनल क्या है, सी एंड डी है, ठीक है। तो बात करेंगे क्या हम लोग Series और Parallel combinations के लिए, ठीक है। तो Series जो combination होता है और Parallel combination होता है एग्जैक्टली कैसा होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो है वो देखिए क्या, Series, ठीक है। तो Series जो combination होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है कि एक resistor का ये जो दो टर्मिनल्स है ए और ये जो टर्मिनल है बी, ठीक है, और सी और जो डी होता है, ठीक है, सी और डी जो होता है, ये दो टर्मिनल में क्या करेंगे, एक टर्मिनल को क्या कर लेंगे पहला resistor का, और एक टर्मिनल जो है दूसरा resistor को क्या करेंगे हम लोग, शॉर्ट करेंगे। क्या करेंगे, शॉर्ट, ठीक है। तो ये जब हम लोग शॉर्टिंग करते हैं एक ही टर्मिनल को, ठीक है, एक resistor का एक टर्मिनल, एक रजिस्ट-, दूसरे resistor का एक टर्मिनल को जब हम लोग क्या करेंगे, शॉर्ट कर देंगे, तो शॉर्ट करने पर जो combination तैयार होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, Series, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर जो है मेरे पास देख सकते हैं कि ए और बी जो टर्मिनल है, ठीक है, वो क्या है, अभी फ्री एंड है इसका, ये दोनों को क्या बोलेंगे हम लोग, फ्री एंड, ठीक है। तो ये जो फ्री एंड जो हमारे पास मौजूद है, ठीक है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक सोर्स को लगाते हैं। क्या लगाते हैं, सोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मेरा सोर्स जो होगा वो क्या होगा, एक, एक आपका सेल हो सकता है, जैसे कि यहाँ हमने सेल लगाया है, और अगर बहुत सारा अगर सेल को हम कंबाइन कर दें एक साथ, ठीक है, तो ये जो होता है हमारा क्या होता है, बैटरी होता है, ठीक है, प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो सेल के बारे में याद रखिएगा, सिंगल अगर रहेगा ठीक है, तो उसको हम लोग सेल बोलते हैं। और अगर combination में अगर ये भी रहता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बैटरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बैटरी। तो इस बात को याद रखिए। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ एक सेल लगाया है, ठीक है। तो ये जब सेल हम लगाएँगे तो क्या होगा, इसमें क्या होगा, हमारा करंट फ्लो होगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये क्या है, ये रेजिस्टेंस के थ्रू होकर के क्या होगा, करंट जाएगा आर वन और इसको मान लीजिए आप आर टू, ठीक है, क्लियर है। तो ये हमारा जो है, ये ए और डी जो है, ये जो पोर्शन है आर वन और आर टू का, जो ये जो combination आपका तैयार हुआ है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, Series combination, ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं किसका, Parallel का, ठीक है। तो Parallel जो combination होता है, ठीक है, तो Parallel combination में हम लोग क्या देखेंगे कि इसका जो दो टर्मिनल है, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास क्या टर्मिनल है, ए, और दूसरा हमारा टर्मिनल क्या है, बी, ठीक है। और सेकेंड वाला जो resistor है उसका जो टर्मिनल है आपका क्या है, सी एंड डी। तो Parallel combination में हम लोग क्या करते हैं, Parallel combination में इन दोनों को ही हम लोग क्या करते हैं, शॉर्ट कर देंगे। क्या करेंगे, दोनों को ही क्या कर लेंगे हम लोग, शॉर्ट। तो जैसे हम लोग शॉर्ट करेंगे तो यहाँ पर जो ये आर वन होगा और आर टू जो हो जाएगा, ठीक है, इसका जो ये combination अभी हमारा रेडी हुआ है इसको हम लोग बोलेंगे क्या, Parallel combination, ठीक है। तो Series combination में क्या होता है, सिर्फ एक टर्मिनल को पहला resistor और दूसरा टर्म resistor का पहला टर्मिनल को क्या कर लेंगे, शॉर्ट कर लेंगे, तो जो combination होगा उसका Series बोलेंगे। और Parallel जो combination होता है उसमें क्या होता है, इसमें दोनों टर्मिनल्स को हम लोग क्या कर लेते हैं, शॉर्ट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ से जो शॉर्टिंग करने के बाद जो हमारा जो ये एंड बचता है, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, अपना पावर जो सोर्स है, ठीक है, उसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है, क्लियर है। I hope कि ये समझ आया, ठीक है। <clears throat> तो अभी देखिए हमारा जो Series है, अब हम लोग क्या करेंगे कि मान लीजिए कि हमको क्या करना है, यहाँ पे आर वन और आर टू लगाए हैं, तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक सिंगल resistor भी लगा के ये जो टोटल रेजिस्टेंस का जो वैल्यू होगा उसके इक्विवेलेंट हम लोग ला सकते हैं, ठीक है। तो हमारा अभी यहाँ पे मेन मोटिव क्या होगा कि हमारा जो ये टोटल जो रेजिस्टेंस है आर वन और आर टू, ठीक है, इसका ओवरऑल जो रेजिस्टेंस होगा वो कितना आएगा। तो ओवरऑल जो रेजिस्टेंस होता है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, ओवरऑल रेजिस्टेंस जो होता है किसी सर्किट का, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं क्या, आर इक्विवेलेंट। क्या बोलते हैं, आर इक्विवेलेंट। इसको आर ई क्यू लिखते हैं शॉर्ट में, ठीक है। तो Series के combination में जो होता है आर जो इक्विवेलेंट होता है, ठीक है, वो जो होता है होता है आर वन प्लस क्या होता है, आर टू, ठीक है। मतलब सिंपली क्या करेंगे, Series combination में क्या करेंगे, आर वन और आर टू को क्या कर लेंगे हम लोग, ऐड कर लेंगे, तो मेरे को क्या मिल जाएगा, आर इक्विवेलेंट, ठीक है, क्लियर। और Parallel के combination में क्या होता है, इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है one by R equivalent is equals to one by R one plus one by R two. क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे सिर्फ दो ही रेजिस्टेंस लिया है तो आर वन आर टू होगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे तीन चार पाँच और रहता तो plus R three plus R four ऐसे करते, और अगर Parallel के combination में अगर आर थ्री और आर फोर अगर ऐसे ही लगाया रहता Parallel में, तो यहाँ पे क्या होता है one by R equivalent equals to one by R one plus one by R two plus one by R three dot dot dot, जितना सारा रेजिस्टेंस लगाएँगे उतना सारा रेजिस्टेंस को हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे, ठीक है। तो I hope कि ये Series और Parallel combination जो है ये आपको समझ आया। मैं आपको एक बात बताता हूँ कि Series का जो ये फॉर्मूला है, ठीक है, ये कैसे आता है और ये जो Parallel combination है इसका जो फॉर्मूला है वो कैसे आता है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हमने आपको दिखाया क्या कि Series combination कैसा होता है और Parallel combination कैसा होता है, ठीक है। तो इसमें जो है आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो है प्रॉपर्टीज़ को जानना पड़ेगा, Series और Parallel में एग्जैक्टली क्या होता है, ठीक है। तो उसके बारे में अभी हम लोग चर्चा करेंगे और आगे हम लोग देखेंगे क्या कि ये फॉर्मूला एग्जैक्टली आता कैसे है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ध्यान से सुनिएगा जो अभी हम बताने जा रहे हैं, प्लीज़, ठीक है। तो यहाँ पर जो करंट देखिए, आप देख सकते हैं कि यहाँ से जो क्या होगा, ये जो करंट जो फ्लो होगा, तो करंट को कैसे हम लोग डिनोट करेंगे, आई, और क्योंकि ये मेरा एक पावर सप्लाई है, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या डिनोट करेंगे, वी। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से कि यहाँ पे Ohms Law का कुछ एप्लीकेशन दिख रहा है आपको, क्या, वी, आई और यहाँ से आर, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि वी, आई और आर का क्या है यहाँ पे एप्लीकेशन है। इसका मतलब यहाँ पे जो है हम भी जो भी फॉर्मूलाज हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है, वो Ohms Law से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ों को आप लोग को जानना बहुत ही ज़रूरी होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो करंट जो फ्लो हो रहा है, यहाँ पे टोटल जो करंट I जो फ्लो हो रहा है वो जो है इसी पाथ से क्या होगा, गुजरेगा। तो R1 में जितना करंट फ्लो होगा वो आई होगा, और R2 में क्या होगा, जितना करंट फ्लो होगा वो आई ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर Series में सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है जो आप लोग को जानना है वो याद रखिएगा कि करंट जो होता है R1 and R2 में क्या होगा, सेम क्या होगा, फ्लो होगा, क्या होगा, सेम फ्लो होगा, ठीक है, क्लियर। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे हम लोग देखें क्या कि करंट जो है इस पूरे सर्किट में जो फ्लो होगा वो क्या होगा, सेम करंट फ्लो होगा। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। अब देखिए हम लोग को पता है कि V जो होता है वो होता है I R, ठीक है। तो I जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, V बाई क्या होगा, R। तो यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज तो V है, ये कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पे मेरे पास दो Resistors है, R1 एंड क्या है, R2, ठीक है। कि ये जो फॉर्मूला है V is equals to I R, इसको हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे, और इसको भी हम लोग फर्दर क्या करेंगे, यूज करेंगे इस फॉर्मूला को डिराइव करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आप यहाँ से बहुत क्लियरली देख सकते हैं V is equals to I R. तो अगर हम वोल्टेज का बात करें तो अगर V1 voltage निकालेंगे तो V1 जो वोल्टेज होगा वो इस R1 के अक्रॉस क्या होगा, वोल्टेज मिलेगा मेरे को, ठीक है, V1, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, R2 के अक्रॉस हमको जो वोल्टेज मिलेगा वो क्या हो जाएगा, V2, ठीक है। तो ये जो V1 जो है उसको जब हम लोग क्या करेंगे, निकालेंगे, तो उसका फॉर्मूला जो है V is equals to I R होता है, हमको पता है। तो V1 जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, I इंटू क्या हो जाएगा, R1। क्यों? क्योंकि R1 के अक्रॉस ही मेरे को क्या मिल रहा है, V1, ठीक है। और दूसरा जो बात है, यहाँ पे अगर हम V2 निकालेंगे तो V2 is equals to क्या हो जाएगा, I इंटू क्या हो जाएगा, R2, ठीक है, क्लियर है। और यहाँ से देखिए जो ये दोनों जो वोल्टेज होता है V1 और V2 जो होता है, ये दोनों जो है ये इसके इक्वल होता है, मतलब अप्लाइड वोल्टेज के इक्वल। तो V जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, V1 प्लस क्या हो जाएगा, V2, ठीक है। तो यहाँ से जो है हम लोग देख सकते हैं कि करंट जो होता है वो सेम फ्लो होता है और वोल्टेज जो होता है इसको हम लोग एग्जैक्टली बोल क्या सकते हैं कि ये वोल्टेज जो है ये क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो ये जो टोटल वोल्टेज हम अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर वो दो पार्ट में, अगर दो Resistor है तो दो पार्ट में क्या होगा, डिवाइड होगा, ठीक है। और इसका जो वैल्यूज होगा V1 और V2 को कैसे निकालेंगे, यहाँ पे जो टोटल करंट फ्लो हो रहा है उसको हम लोग फाइंड करेंगे और उसको R1 से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो V1 मिल जाएगा। और यही जो करंट फ्लो हो रहा है उसको R2 से जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा क्या मिल जाएगा, V2 मिलेगा, ठीक है। तो अभी जो है अभी हम लोग को यहाँ से एग्जैक्टली निकालना क्या है, आर इक्विवेलेंट के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आर इक्विवेलेंट जो है, ठीक है, इसको देखिए कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसका फॉर्मूला को डिराइव करते हैं। तो पहले Series का डिराइव करेंगे, ठीक है, और जो है नेक्स्ट में हम लोग क्या करेंगे, Parallel का भी डिराइव करेंगे। तो ये अभी हम जो कर रहे हैं वो Series का है, ठीक है। तो देखिए, तो V is equals to क्या हो गया, V1 प्लस V2 होता है, हमको पता चल गया। अब देखिए V जो होता है वो क्या होता है, V जो होता है वो क्या होता है, I R होता है। तो I इंटू क्या हो जाएगा, R is equals to, अब देखिए ये जो है V1, तो V1 का एग्जैक्टली वैल्यू क्या आया है, देखिए यहाँ पे जो V1 है वो V1 का वैल्यू क्या है, I इंटू क्या हो गया, R1, और प्लस V2 का जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा, I इंटू are to, ठीक है। अब यहाँ से देख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं I R is equals to, यहाँ से I कॉमन ले सकते हैं तो क्या हो जाएगा, आर वन प्लस क्या हो जाएगा, आर टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये आई और आई क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो यहाँ से जो होगा टोटल जो रेजिस्टेंस होगा, जिसको आर इक्विवेलेंट हम लोग बोलेंगे, वो इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, आर वन प्लस क्या आ जाएगा, आर टू, ठीक है। तो ये जो है ये किसके केस में मिला है, Series के केस में, ठीक है। तो हम लोग को पता चला कि आर इक्विवेलेंट जो होता है वो जितने सारे रेजिस्टेंस दिए जाएंगे आपको Series combination में, उन सभी को क्या करना है, सिंपली ऐड कर लेना है। तो उसमें जो है मेरे को टोटल उसका जो रेजिस्टेंस होता है आर इक्विवेलेंट मेरे को मिल जाएगा। किस में मिलेगा, Series में, ठीक है। अब बात करेंगे हम लोग क्या, Parallel का। तो Parallel के लिए हम आपको दिखाते हैं। तो जहाँ तक Parallel का बात करेंगे तो देखिए हमने क्या किया था, एक ड्राइंग किया था, ठीक है, एक सर्किट मैंने बनाया था, ठीक है। तो उस सर्किट को मैं फिर से एक बार आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ से हमने क्या किया था, ये हमारा Parallel सर्किट है, इसमें हमने क्या किया था, एक Voltage अप्लाई किया था V, ठीक है। देखिए तो ये V हो गया, ये प्लस माइनस हो गया। अब देखिए यहाँ से जो करंट फ्लो हो रहा है, ये करंट कितना फ्लो करेगा, सपोज I, और यहाँ पे मेरा जो रेजिस्टेंस है वो क्या है, आर वन, और यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है मेरा क्या है, आर टू। अब देखिए मैं आपको बहुत क्लियरली एक बात बताया था कि रेजिस्टेंस जो होता है वो करंट का फ्लो को क्या करता है, लिमिट करता है। तो देखिए अगर इसका वैल्यू आर वन का वैल्यू अगर अलग होता है, रेजिस्टेंस का वैल्यू अगर अलग होता है और आर टू का अगर वैल्यू अगर अलग होता है, तो दोनों ब्रांच यहाँ पे देखिए, यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से देखिए एक दो पाथ आ जा रहा है, यहाँ से एक रास्ता ये है और एक रास्ता ये है। तो यहाँ से क्या होगा, जो करंट, जो टोटल जो करंट आ रहा है ये क्या होगा, दो पार्ट में क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। तो इसको हम लोग मानते हैं आई वन, इसको मान लेते हैं अभी हम लोग आई टू। तो देखिए ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि रेजिस्टेंस का अगर वैल्यू हमारा अलग होगा तो इसमें जो करंट जो फ्लो होगा वो भी अलग होगा, ठीक है। लेकिन अगर इन केस अगर ये दोनों सेम होगा तो आई वन और आई टू भी क्या होगा, सेम, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस का वैल्यू के ऊपर ही डिपेंड करता है कि उसमें कितना करंट वो फ्लो होगा, ठीक है। तो इस बात को बहुत अच्छे से समझिए, मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ जो करंट जो फ्लो हो रहा है टोटल I, वो क्या होगा, दो पार्ट में क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो दो पार्ट में जो डिवाइड हो जाएगा वो कैसे होता है, देखिए जैसे हम लोग एक छोटा सा एग्जांपल देखते हैं कि देखिए हमने क्या है, घर में जो हमारा जो पाइप होता है, ठीक है, उसको क्या किया हम लोग दो ब्रांचिंग में काट दिए, ठीक है। तो दो ब्रांचिंग में क्या होगा, यहाँ से जो टोटल जो पानी जाएगा, ठीक है, वो क्या होगा, यहाँ से दो पार्ट में क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा, इधर चला जाएगा और कुछ पानी क्या होगा इधर, जैसे कि कैनल के केस में होता है। ये मान लो कि मेरा मेन कैनल है, ठीक है, वहाँ से क्या होगा, मान लो किसी गांव तक पानी पहुंचाना है तो क्या होता है, यहाँ से खोल देते हैं कैनल को, तो क्या होता है, इधर से कुछ पानी चला जाता है और इधर भी अगर खोल देते हैं तो यहाँ से भी क्या होता है, कुछ पानी इधर फ्लो हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है एक जानने का कि जितना चौड़ा जाओ कैनल होगा, चौड़ा मीन्स विद अगर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ फ्लो पानी क्या होगा, फ्लो होगा। अगर ये मान लो कि इसका विद अगर कम है तो इसमें क्या होगा, करंट मतलब वाटर जो है वो क्या होगा, कम फ्लो होगा, ठीक है। तो विद के ऊपर डिपेंड करता है। वैसे ही क्या होता है, यहाँ जो करंट फ्लो होगा I one और आई टू जो फ्लो होगा वो रेजिस्टेंस के ऊपर डिपेंड करेगा। मान लो कि रेजिस्टेंस अगर इसका ज़्यादा है तो इसमें करंट क्या हो जाएगा, कम। इसमें मान लो कि रेजिस्टेंस अगर कम है तो इसमें करंट क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। और वाइस वर्सा होता है, ठीक है, वो डिपेंड करता है R one and R two के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहला इंपॉर्टेंट जो हम लोग बात देखें क्या होता है, करंट जो होता है वो क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है, ठीक है, क्लियर। तो करंट जो है यहाँ पे डिवाइड होता है किस फॉर्म में, I one and किस में, आई टू में। लेकिन यहाँ से बहुत एक इंपॉर्टेंट बात है, देखिए ये टोटल जो करंट था आई वही ना डिवाइड हुआ है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो टोटल जो करंट हो जाएगा I is equal to क्या हो जाएगा, I one plus क्या हो जाएगा, आई टू, ठीक है। I hope कि ये आपको समझ आया, ठीक है। दूसरा जो बात है देखिए, अगर मान लीजिए कि ये रजिस्टर के बारे में बात नहीं कर रहे आर टू, तो वोल्टेज जो होगा वो आर वन के अक्रॉस क्या हो जाएगा, वी ही होगा, और आर टू के अक्रॉस जब बात करेंगे तो मान लीजिए आर वन अगर नहीं है तो इसके अक्रॉस भी वोल्टेज क्या हो जाएगा, वी। तो यहाँ याद रखिएगा कि Parallel combination में जो वोल्टेज होता है, ठीक है, वो जो होता है क्या होता है, सेम होता है, ठीक है, क्लियर। मतलब आर वन के अक्रॉस भी वोल्टेज होगा वी होगा, और आर टू के अक्रॉस भी जो वोल्टेज होगा वो वी ही होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसको, इसका जो derivation है वो देखिए कैसे होता है। अभी देखिए Ohms Law के अकॉर्डिंग पता है V is equals to I R, तो I जो होता है वो क्या होता है, V by क्या हो जाएगा, आर, ठीक है। तो मान लीजिए आपको क्या है, आपको I one निकालना होगा, तो I one जो निकालेंगे तो I one किस में फ्लो हो रहा है, आर वन में, और इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या है, वी। तो यहाँ पर वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, I equals to V by R होता है, तो वी बाई क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर जो है वो किसके इक्वल है अभी, आर वन के इक्वल, तो यहाँ क्या हो जाएगा, आर वन, ठीक है। सिमिलरली उसी तरह आई टू अगर आपको फाइंड करना है तो क्या होगा, वी बाई आर हो जाएगा। तो यहाँ पे भी तो वोल्टेज सेम है आर टू में, देखो वोल्टेज सेम होता है, हम यहाँ पे लिखा है अभी, ठीक है, आर वन के अक्रॉस भी वी, आर टू के अक्रॉस भी वी, तो यहाँ पे जो है वोल्टेज मेरा सेम है, तो वी बाई क्या हो जाएगा, इसके अक्रॉस रेजिस्टेंस कितना है, आर टू, ठीक है। तो अभी देखिए, अभी यहाँ से हम लोग को एक इक्वेशन जो यहाँ से मिला था, इससे हम लोग को क्या पता चला कि I is equal to क्या होता है, I one plus I two होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग सिमिलरली कैसे लिख सकते हैं, V by R one plus V by R two, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ जो आई है, तो अभी एग्जैक्टली मेरे को क्या मिला, I is equals to V by R one plus V by R two. लेकिन ये जो आई है, आई का वैल्यू अगर आप देख सकते हो तो आई का जो वैल्यू है वो क्या होता है, वी बाई क्या होता है, आर, ठीक है। तो यहाँ पे पुट कर सकते हैं हम लोग, तो V by R is equal to क्या हो जाएगा, V by R one plus V by क्या हो जाएगा, आर टू, ठीक है। अब देखिए यहाँ से इसको अगर फर्दर आप सॉल्व करोगे तो वी बाई क्या हो जाएगा, आर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वी कॉमन हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा one by R one plus क्या हो जाएगा वन बाई आर टू, ठीक है। तो ये वी और वी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो एग्जैक्टली मेरे को फॉर्मूला क्या मिलेगा, one by R is equals to one by R one plus one by R two, ठीक है। तो यही जो है मेरा क्या है, आर इक्विवेलेंट, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग ये देख सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए वन बाई आर इक्विवेलेंट जो है क्या निकला, one by R one plus one by R two. तो ये जो combination है, ठीक है, और ये जो फॉर्मूला मेरा आया है, ठीक है, ये किस combination का है, Parallel का, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये करंट और वोल्टेज के बारे में, तो उसी के रेस्पेक्ट में हम लोगों ने क्या किया, इसका फॉर्मूला को क्या किया है, डिराइव किया है, ठीक है। तो हम बहुत आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दें, ये हमेशा याद रखिएगा कि Parallel combination में करंट डिवाइड हो जाता है, वोल्टेज सेम रहता है, और Series के combination में, यहाँ पे Series के combination में मैंने आपको क्या बताया कि यहाँ पर जो है आपका करंट जो है वो आपका सेम रहता है, लेकिन वोल्टेज जो होता है वो क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है जितने सारे Resistors होंगे, ठीक है। तो कौन डिवाइड होगा, टोटल मेरा वोल्टेज। तो करंट जो होता है, करंट क्या होता है मेरा इस केस में सेम रहता है, एंड वोल्टेज जो होता है वो क्या हो जाता है, ठीक है, डिवाइड हो जाता है, ठीक है। इस बात को आप लोग प्लीज़ याद रखिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, इवन इंटरव्यूज़ में भी पूछा जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये बहुत ही बेसिक है, इस बेसिक पार्ट को आप लोग समझिए। इन केस अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगा तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करिए, ठीक है, जो भी डाउट्स हैं। और इससे जो है हम लोग रिलेटेड जो है न्यूमेरिकल्स करेंगे। और मैंने कि जैसे आपको बताया था, ठीक है, वर्क, ठीक है, पावर, ठीक है, इससे भी जो है हम लोग फर्दर जो है न्यूमेरिकल करेंगे, ठीक है। तो ये कराना हमारा बहुत ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारा ऐसा होता है सर्किट हम लोग बनाएंगे, उसमें हम लोग क्या करेंगे, पावर कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो उसमें क्या है, आपको ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए ताकि हम लोग इसका जो फर्दर जो न्यूमेरिकल्स है उसको हम लोग कर सकें, ठीक है। जैसे कि पावर कैलकुलेट करते हैं, मान लो कि एक बल्ब है, उसका वोल्टेज रेटिंग दिया है, रेजिस्टेंस दिया है या करंट दिया है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, उस बल्ब का पावर निकालेंगे। या मान लो कि बल्ब का अगर पावर दिया है, ठीक है, तो उसमें जो कितना करंट फ्लो हो रहा है या उस फिलामेंट का कितना रेजिस्टेंस है उसको हम लोग फाइंड करेंगे। तो there are lot of questions हम लोग जो है डील करने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग जो है मेरे चैनल को like and subscribe please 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 करें, ठीक है, और बेल आइकन को जो है कस के दबाएं ताकि वो मिस ना हो और आपको जो है अपकमिंग जो Videos है वो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। Thank you for watching this video and please don't forget to like and subscribe my channel.